यह तो हमारा जाती विरुद और किसान को मिर्तु दंड देना चाहता है यह पंजाबी कास्ट काया रभूजी है हमको यह पता नहीं और हम इसको शियम नहीं चाहते है कि अपिको हम अपने काउं में भी निभूजने देंगे किसी तक पर खड़ानी होने देंगे ना बासन देने देंगे इनके साथ हम पत्राव करेंगे और यह जैसा व्यवार हमारे साथ कर रहे हम इससे पुरा दरी किसान शर्डों को पर धक्ये ख हा रहे हैं खुद सोचना चाहिए सरम नहीं आती है गोवर्मिन्ट का प्रतात अंतर देश है प्रतात नदर देश के अंदर वादा नहीं हमारे किसान कितने दुखी है आगर देश के आंदर एग आदम भी दुखी है तो सरकार के स्विए जे तो बगर मांगे जबरदस्ति क्यों दे रहे हैं मांग रहे हैं तो फिर जनता शरकार बनाती है या सरकार जनता हो बनाती है तुसी देख रहे हो सांजा टीवी ते मैं राजबी अधर पूलर तो अड़े सारे अंदाहार दे कर दाए इस वक्त आसे पकोडा चाओं कदे बिलकुल कोल जड़े हो खड़े हो हैं तुसी देख रहे हो वड़ी के इंती वेचे किसान इते डटे हो इने बहुत सारी यां गल् गल्बात कराओं जा रहे हैं खाप छती जाखड जाखड गोत नल सबंद ते खाप हैगी है थर्टी सिक्स बहुत सारे लोका दे वी सवाल ने के खाप जड़ी हो कि में बंदिया जे गाल करिए खाप विचे किन्ने पेंड हुं दे आउदा नाम कि में रख यांदा हरे आने सब्सक्राइब करें हो कि इस वक्त वेले समय दास ही इस्तेमाल कीता जांदा ताश खिड़ी जा रही है बाजी ते बाजी जड़ी है वो लाई जा रही है गल्बत कर दें हां जी राम राम जी जी सर आपका नाम क्या है रावत सिंग जी रावत जी पताइए खाप 36 जाखड सब्सक्राइब करें जी तो एकठे हुए थे इस मतलब इस धरने खाट जी देने तो उन्हों फैसला करें था भई अपना जाके वहां टिक रिबोर्टर के उपर अपना टेंट लाँए और वहां आपना वह करेंगे वह अपना रोजान ना डेली आते हैं सब्सक्राइब कर जी रगाओं चाते राख और और में आपके जो 36 अच शेतर की हो डीक मतरी जाण है पुछ ने इसा कोई हो नहीं है नहीं उसने शड़कें खोदी बहुत सारा रोकने का जतन किया उसका दूसरी तर्फ से कैसा सब्सक्राइब करने के बाद हम गदी पर उनको बठाते हैं फिर वह किसानों के विरुद्ध जैसे कुनून लेके आते हैं गलती का एसास होता है अब होता है जी बहुत बारी ऐसा है कि आमने जो बोट डाला बड़ा बारी दोखा खाया क्योंकि अमारा जो एरिया है वो कुछ पहले कांगरेश की तरफ था और अब विरुद्ध फिर कांगरेश का ही है यह सरकार तो जबर जस्ती घुश गई आम इस खट्र को नई खट्र को चा यहोग है कि यह तो हमारा जाती विरुद्ध और किसान को में देना चाहता है यह पंजाबि कास्त का यह रफू जी है हमको यह पता है और हम इसको 味कर नहीं चाहते हैं और रिशयाय क्लाइग को चांस भी में ही क्या लगता है पंजाब के किसानों के साथ बात करते हैं राजस्तान के वह यहीं करें कि किसी भी राइनितीक फार किसी भी आदमी की गाउं में यह वह बंद है है आपकी तर्फ से ऐसा कुछ है हाँ जी विजे पी को हम अपने गाउं में भी देंगे किसी तक्त पर खड़ा नियों न और बासन देने देंगे इनके साथ हम पत्राव करेंगे और यह जैसे विवार अमारे साथ करNet Jee demands पूरा करें यह हम 거 न हैtır दानमंत्री चाहिए और ना हम इससे खुश हैं और ना ही हमारा जो खटर पट रहा है यह चाहिए अपको क्या लगता है इस समय अंदोलन कैसा चर रहा है जैसे बहुत सारी बाते मीडिया में यह बोली जाती है कि उंदोलन खत्म होने की कगार पे बहुत सारी किसान चले गए किसान अपनी जायद मांग रहे हैं किसान देख मुमी पुत्र है अपना गोजरा करता है जब से मारे बाप दादा पर दादा जब से सरश्टी हुए तो अपना परशनाव वाकर के करते रहें उसी बूमी को जो यह सरकार आम से चीन दे तो अच्छी बात तो नहीं है सरकार वब्वर्मिंट्वर्ण ही का पर्तात अंतर देश है कितने दूकी है अगर देश के अंदर दूकी है तो चरकार के लिए जिएना दिखकार है जी सर यह बताईए मोधी साब यह कहते थे ब्रदान मंत्री बनने से पहले के सब की सब की खाते में 15 15 लाग आगे आपके खाते में आगे 15 लाग क्या 15 लाग तो खा लिए हमारे इसने दिया क्या है इसने कुछ नहीं किसान का दो लाग दो अजार भी नोट बंद कभी शोट बंद और कभी दुनिया सब प्रदान मंत्री से पहले देखा था नहीं कभी नहीं देखा बहुत आए हम चोट चड़े पत्चे थे नहरू या गांदी जो पहले मारेगा ठीक है यह तो मुर्दा बना रहा है जंता को आगी शमत में हाँ जी प्रेस रपोर्ट जी जी बिलकुल आपकी बात वरी अच्छी लगी के जैसे भाईया ने बताया बाबु जी ने ताउ जी ने बताया के गांव 36 गांव का एक कहलिए गुरूप होता है उसको खाब बोला जाता है जैसे इसमें जाखड जो गोत है उनके लोग इस खाब में आते हैं और कौन-कौन से गोत है जी जाखड का नामते है सबस्का एक एक जून है कौन-कौन से गोत होते हैं थोड़ा से यह बताएए आपके अमारे एरिये में जाखड भाई धन खड़े राड़े सुहाग और बाई मान भी से दयावी से दयावी से दयावी से दयावी से एक जुटा है एक जुटा की हम देख सकते हैं बात यह सारे कठे यहां पर बैठे हुए हैं बात यह भी करते हैं कि अगर यह क्रिशी कनून लागू होते हैं उसके बाद क्या होगा उसके लिए भी यह किसान बाते करते रहते हैं और वाइसाब हमारे साथ बात कर रहे थे मेरे को बात इनकी बड़े अच्छी लगी आपके साथ शेयर करना चाहते हैं वाइसाब आप वो रहे थे कि अगर यह कृशी कनून लागू होते हैं तो इसके बाद क्या चांस है कि सरकार क्या नया लेा सकती है जो खुछी सबसे पहल कि उस वज़े से लोगों ने एक सर्विसमेंट के वज़े से इसको काफी बड़ा आव मिला और यह इसकी सरकार दुबारा आगी इसके बाद में इन्होंने कटिंग करनी शुरू कर दिया हर साइड से किसान को पकड़ना जय जवान जय किसान किसान को मालना सुरू कर दिया कि एक सर्विसमेंन हैं उनकी पिंशन में से कट होती शुरू कर दिये उसका बज़ट कम कर दिया है और हर चीज का रेट अप करता दा रहा है दिन पर ती दिन इतनी महंग आई कांग्रेस के राज में जब 65 डीजल था उस टेंप पर यह बोलता था अब 26 रुपए की एक बेरल आती है और बोले यह साथ रुपए विक्री कर रहे हैं अभी वह 26 रुपए की 28 रुपए के आरे यह वह 50 रुपए बेज रहे हैं यह पैसा कहां से जा रहा है अभी बोलते है किसान का हम दो डाही रुपए अलग से निकालेंगे वह डाही क्राइप निय universes लोजान के जिवा कोई फादय नहीं है कल यही सरकार यह कौर्णन लागू करने के बाद कि बोलई या आलिक्शन में बहुत खर्चा होता है कहीं बोट बढ़ते मास्ट्र होता है उसके बाद में की मशिन में होता है समय उसको खतम करो उसमों खरचा ज्यादवारी भी बड़ी-बडी कॉफ सभ्रेंब करते हैं तो यह करें वह इनने तो सब कुछ खतम करो और बही जो MP MP अबेटा MP बन जाएगा MP अबेटा MP बन जाएगा बोट गेरना बंद करो इसमें खर्चा बहुत ज्यादा होता है कल से फिर दूसरा कानून और लेके खड़े हो जाएंगे ताकि इसको MP MLA कोई भी है उसको ना अलेक्शन लड़ने ही जरूत ना किसी जनता की जरूत ना और किसी चीज़ की जरूत इसलिए पहले इनको निश्करत करेंगे फिर वो कानून लागू कर देंगे तो यह क्या है कि हिंदुस्तान को गिर्वी रखने वारी बात है कि समझे मतलब बिक्री करने वारी बात है किसान को बिक्री कर रहे हैं एक सर् प्लेनिंग और लेके आजाएंगे आप देख सकते हो कि जो किसान है वो जाग चुका है अगर सरकार की ऐसी कोई प्लेनिंग है ना इनके दमाग में पहले है कि सरकार ऐसा कर सकती है लेकिन यह जागे हुए है वाइस आपको क्या लगता है यह लड़ाई हम लड़ रहे हैं हमारे फैमलियां सब जो हमारा स्पोर्ट में हैं हमारा जितना भी पिछे से जो परिवार है हम कुछ ही दर आगे कुछ गाओं में वह हमारे लिए खाना पीना और चंदा जो भी खर्चा होता है वो करके देते हैं बोले तुम डटेरों पिछे हम कर रहे हैं आपके एरिये मे कुछ था के पार्टियों के पीशे लाके एक दूसरे के साथ वैर विरोद ऐसा कुछ था इतना नहीं है लेकिन यह पार्टियों पीछा तो हता कोई बीजेपी में गया को कॉंग्रेश में है को जनता दर्रीश क्या बोलते हैं लोग दल में है तो यह अलग-अलग तो लाएं तोटेंगे मतलब है कि अब लोग-ठ्ठा होकर बैठें कोई कांगरेसी है कोई वाला नहीं आएं कि पार्टी कुछ जंडे के नीचे हैं और किसान की कानुन के लिए सब बैठे वए और हम मोहदी जी जिसे अरदास करते हैं विंती करते हैं वह इसको जल्दी तो फिर कहते हैं राजसमा में बोले कि अंदोलन खत्म कर दो गर वापस चले जाओ MSP थी रहेगी और यो कनून है क्रिशी कनून इनकी तो बात ही नहीं कर रहे कि यह हम रद करेंगे या नहीं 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 इनको यह बोलते हैं वह नहीं है तो हम नकिशन उन मांगया नहीं तो बगर मांगे जबरदस्ति क्यों दे चरणिस के देख रहे हैं तो फिर जनता सरकारा नुट दे रहे हैं कर दो क्या कहना चाहते हो देशरव देश में लोग आपको देख रहे हैं अंदूलन कैसा चाह रहा है उसके बारे में थोड़ा सा बताईए और नौजवान पीडिया जो 26 की गटना गटी थी चलो उससे हम बाहर आ गए आम एक मेल जोड़कर यह लड़ाई लड़ रहे हैं नौजवानों को क्या कहना चाहते हूं नो जोना आमतिये बोलते हैं विश्यांति पूरोक मतली दर्णा दो आम कि शिगवान मतली दुस्मन नहीं है ना कोया मारा हो और जो यह कर रहे हैं इसको कानून को मतला मारे को बगाने के चक्कर में यह गड़बड कर रहे हैं जो एक दिन पहले जंडा तरवार रहे तो यह ग लाल किलाय जिसमें चड़ी भी फर नहीं मार सकती तो उस दिन कैसे लोग पहुंच गए क्योंकि बहुत जंग बारी संख्या में उस दिन फोर्स होती है को 26 का दिन था तो लोग कैसे पहुंच लगता है कि सरकार की मिली बुक्त थी यह तो सब देखने देखने से पता चलता है वेशे भी अगर मेरे को दो आदमी हमारे डूटीब लगा दो हमारा जंडा के सट आ देंगे इदर हरुन के पास तो फोर्स थी पुलिस सब्सक्राइब लगता था कि एक दर्म का वो लगाया और एक दर्म की लड़ाई बना दी लगता है कि ठीक किया पुलिस ने जो नौजवान थे उनकी उनका भी पता चल गया हमारी जुनिन के निताओं को कि वो गल्त थे कि मैं तो यह बोलता हुँ जण्डा को पर चड़े आचड़ाने के लिए हमारे त्रंगा जण्डा का उस आदमी अपमान किया है तो अमारे उपर गोली शेओ उद्र ही उड़ा देना था गोवर्मेंट की कमजोरी ही जो कि उसनों जण्डा पर आया हमारे त्रंगा आपमान किया है तो उस एक आदमी वो तो इतनी पुलिस थी पॉरस थी उसको आदेश देने इदुरुक नहीं उसको उड़ा देना चाहिए था गलत काम कर रहा है और फिर वह आसानी से निकल के जा रहा है अभी तक पुलिस के आथ नहीं लग रहा है यह लग गया कल उसकी गिर्फतार किसान लाल किले से गिर्फतार किये हैं जिन पर उपर बहुत सारी दराएं लगा दी मीडिया के करमचारी भी गिर्फतार किये थे तिहाड जील में इनको बंद किया उसके बर में क्या कहना चाहती है इनका यह जो सरकार के जो खलाब बोल रहे थे उनको बंद कर दिया अगर पर दो जो मांग है इनके पूरी कर दो बिलकुल लगातार एही गल्ला हुंदियां ने पिंजाब हरयाना राजस्तान लागलाग स्टेटां दे किसानना दे नाल के जदो तक ए तैन काले कनून राद नहीं हुंदे उदो ताके तरना जारी रहेगा इस गर्च जारी रहेगा बहुत सारियां उत्रा चड़ा अभी आये ने क्योंकि हर एक अंदोलन वेच हर एक मोर्चे दे वेच ए पड़ा आउंदे ने पर असन अंदोलन ही हुंदा जड़ा आंत जट वाल जट लेके उस तो बाद समापत हु असी संजा टीवी दे माधियम रही तो हानू कसाना दे नाल गलबात यडियो कर्मोने रहने तो हादे रूबरू कसाना नू करते रहने तो दे हलात तो अनू तखोंदे रहने लगातार संजा टीवी दी कोशेश भरकरा रहूगी एस वक्त मैं राजविंदर पुलर अपने दोस्त विने पार दवाय दे नाल पकवडा चॉंक टिकरी बार्डर तो लहना आ गया तुसी देख देरो संजा टीवी ताता कलीशा सिकाल प्लीज सब्सक्राइब और चैनल एंड प्रेस दा बेल आइकन ताकि कोई भी नवी अपडेट तुसे बिलकोल भी मैस ना करों